कि दोस्तों में इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप एक ही हैंडशेट में दो-दो वाट्सअप कैसे उज़ कर सकते हैं जो कि अलग-अलग नंबर से तो है ना कमाल के तो दोस्तों वीडियो के एन तक देखिए इसके साथ और भी एक चोटे साथ टेप्स दोंगा जो कि आ काफी इजीरी यूज़ कर सकते हैं वाट्सअप तो आपको क्या करना पड़ेगा है गुगल प्ले स्टोर पे जाना है वहाँ पर आपको नॉर्माल जो वाट्सप तो आपके पास पढ़ा ही है आपके मोबाइल में इंस्टल होगा नॉर्माल जो वाट्सप है ठीक है आप इसमें तो आपका एक नंबर यूज़ कर रहे हैं जो कि रेगुलर वेशिक नंबर है आप गुगल प्ले स्टोर में जाएंगे गुगल प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको वहाँ पे टाइप करना है वाट्सप बिजनेस वाला एक अप्लिकेशन है इस अप्लिकेशन को आप मोबाइल में इंस्टल कर लीजिए सेम प्रोसेस जैसे आप वाटसब लॉगिन करते टाइम आपको मोबाइल नंबर देना पड़ता है वहां से वाटीपी आता है ओटीपी के तुरू आप लॉगिन कर लाते हो फिर सेम फीचर से इसको मिलेगा तो एक आपका जो सेकंडरी नंबर है आप बड़े आ रहा है आसानी से इस पर अलग से वाटसब यूज कर सकते हो तो दोस्तों यह है पहला ट्रिक तो दूसरे ट्रिक मेरा है मानों आप फोन जैसे यहां पर एक आया हुआ है मैसेज यह वहला मैसेज आया हुआ है यहीं पर आप क्या करेंगे थोड़ा सा इसको डायरेट जाके ओपन करोगे तो आपको दिख जाएगा और सारे लोगों को दिख जाएगी यार हम मैसेज कर रहे हैं उनका ओनलाइन है फिर भी मेरे मेर इतले नहीं दे रहे हैं तो आपको सबसे बढ़िया कि आपको नोटिफिशन बार कुस्ट डाउन करिए डाउन करने को बाद यहीं पर डायरेक्ट रिप्ले कर दीजिए जिसका नाम है है मैं वीजी हूं कुछ भी आप कुछ भी लिख सकते हो लिखके को यहीं से सेंड कर द है तो किसी और भी मेसेज किया होगा तो अगर आपको वाट्सप उपन करते हो तो उनको पता चल जाएगा कि यह ओनलाइन है फिर यहां में रिप्ले नहीं दिया तो इस ट्रिक से आप वो चीश बज़ सकते हो तो दोस्तों यह था मेरा दो सिंपल सा ट्रिक आप इसको यू और चैनल को आगे बढ़ने के लिए आपकी छोटी सी मदद चाहिए जो कि सब्सक्राइब तो मिलते हैं कि नई विडियो से तब तक के लिए जय हिन बंदे माता